नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए Jharkhand के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
Jharkhand विधानसभा में रूबिका हत्याकांड पर हंगामा, मंगलवार तक सदन की कार्रवाई स्थगित। Jharkhand विधानसभा के पाँच दिवसीय शीतकालीन सत्र के पहले दिन सोमवार को साहेबगंज की रेबिका पहाड़िया के हत्या का मामला छाया रहा। शोक प्रकाश के दौरान भी बीजेपी विधायकों ने इसे लेकर जमकर हंगामा किया। सदन के बाहर और अंदर बीजेपी विधायकों ने आक्रोश प्रदर्शित किया। हालांकि स्पीकर रविंद्रनाथ महतो निधन पर शोक प्रकट करने के दौरान उनसे शांत होने की अपील करते रहे। मंगलवार ग्यारह बजे तक सदन की कार्रवाई स्थगित कर दी गई है। बता दें, Jharkhand विधानसभा के शीतकालीन सत्र की कार्रवाई शुरू होते ही भाजपा के विधायक साहेबगंज के बोरियो में आदिम जनजाति रेबिका पहाड़िया की हत्या को लेकर उग्र हो गए और जमकर हंगामा किया। सदन की कार्रवाई से पहले भी भाजपा के विधायक ने हाथों में तख्तियां लेकर विरोध प्रदर्शन किया। सदन में शोक प्रकाश के दौरान हंगामा को लेकर स्पीकर रविंद्रनाथ महतो उन्हें समझाते रहे कि ये शोक प्रकाश का वक्त है, शांत रहें, शोक प्रकाश की गंभीरता को समझे, लेकिन आक्रोशित बीजेपी विधायक शांत नहीं हुए। नियोजन नीति रद्द होने पर सड़कों पर उतरे विद्यार्थी। Jharkhand में नियोजन नीति रद्द करने के खिलाफ हजारों विद्यार्थी सोमवार को सड़क पर उतरे। विद्यार्थियों ने मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन के खिलाफ आवाज बुलंद किया। उन्होंने कहा है कि विद्यार्थियों के साथ नाइंसाफी हो रही है, इनके भविष्य के साथ खिलवाड़ किया जा रहा है। संत कोलंबा कॉलेज के निकट से जुलूस की सख्त में निकला विद्यार्थियों का हुजूम विभिन्न चौक चौराहों से गुजर गया। विरोध मार्च में सिर्फ हजारीबाग ही नहीं बल्कि इसके आसपास के इलाकों से भी हजारों की संख्या में विद्यार्थी शामिल थे। बता दें, इनमें छात्राओं की संख्या भी खासी थी। छात्राओं का कहना था कि उन लोगों के साथ भी सरकार ने भद्दा मजाक किया है। जब छात्र आंदोलन हुआ है तो सिंहासन डोला है। सरकार ने उन लोगों के लिए नियोजन नीति लेकर लॉलीपॉप थमा दिया और हाई कोर्ट ने नियोजन नीति को रद्द कर दिया। cm Hemant के नेतृत्व में राज्यपाल से मिलेगा सर्वदलीय प्रतिनिधिमंडल। शीतकालीन सत्र के पहले दिन की कार्रवाई स्थगित होने के बाद स्पीकर के कक्ष में कार्य मंत्रणा की बैठक हुई। इसमें मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने Jharkhand हाई कोर्ट से रद्द नियोजन नीति का मसला उठाया। उन्होंने कहा है कि नियोजन नीति रद्द होने से युवाओं में आक्रोश है। यह निर्णय झारखंडी युवाओं के हक और अधिकार के बाधक बना है। ऐसे में अब उन्नीस सौ बत्तीस के खतियान आधारित स्थानीय नीति के साथ आगे बढ़ने की जरूरत है ताकि Jharkhand के स्थानीय को सरकारी नौकरी में उनका हक मिल सके। उन्होंने कहा है कि 11 नवंबर 2022 को Jharkhand स्थानीय व्यक्तियों की परिभाषा और परिणामी सामाजिक, सांस्कृतिक और अन्य लाभों को ऐसे स्थानीय व्यक्तियों तक विस्तारित करने के लिए विधेयक 2022 को सदन से पारित कराया गया था। बिल की कॉपी पर राज्यपाल का हस्ताक्षर होना बाकी है, इसलिए उन्होंने स्थानीयता और नियोजन की समस्या से निपटने के लिए इस बिल पर राज्यपाल से हस्ताक्षर कराने के लिए मुलाकात की बात कही है।
विधानसभा में रणधीर सिंह को किया गया मार्शल आउट। विधानसभा का शीतकालीन सत्र खूब हंगामेदार रहा। इसकी वजह बनी साहेबगंज की घटना है। सत्र के पहले दिन शोक प्रस्ताव का आयोजन किया गया था। इस दौरान साहेबगंज में मारी गई जनजातीय युवती का नाम उस सूची में शामिल नहीं होने पर बीजेपी ने विधानसभा के अंदर जोरदार हंगामा किया। बीजेपी से सारठ विधायक रणधीर कुमार सिंह ने बेंच के ऊपर खड़े होकर हंगामा शुरू कर दिया। इसके बाद सारठ विधायक को मार्शल आउट किया गया। सदन से बाहर आकर सारठ विधायक रणधीर सिंह ने मीडिया से बात करते हुए कहा है कि सदन में मैंने साहेबगंज में हुई लड़की की मौत का मुद्दा उठाया। सरकार ने शोक प्रस्ताव में साहेबगंज में मारी गई लड़की का नाम सूची में शामिल नहीं होने पर सवाल उठाया कि लेकिन सरकार के पास कोई जवाब नहीं था। एक जनजातीय युवती की मौत पर उनका नाम शोक प्रकाश में शामिल नहीं करने पर मैंने इसका विरोध किया। Jharkhand में हाथियों के उत्पात से दो साल में 200 से अधिक लोगों की मौत। केंद्रीय मंत्री भूपेंद्र यादव ने Ranchi के सांसद संजय सेठ के सवाल पर सदन को बताया कि पिछले दो वर्षों में जंगली हाथियों के उत्पात से Jharkhand में 200 से अधिक लोगों की मौत हुई है। इसमें 2020-21 में चौहत्तर लोग और 2021-22 में 133 लोगों ने हाथियों का शिकार होकर अपनी जान गंवाई। इसके अतिरिक्त संपत्ति आदि की क्षति और मुआवजे के लिए 2020-21 में पाँच सौ इक्यानवे लाख रुपए और 2021-22 में चार सौ पचासी लाख रुपए का भुगतान मुआवजा के रूप में किया गया। केंद्रीय पर्यावरण, वन और जलवायु परिवर्तन मंत्री भूपेंद्र यादव ने सदन में बताया कि देश में हाथियों को और उनके पर्यावरण की सुरक्षा व उनके संरक्षण के लिए केंद्र प्रायोजित स्कीम हाथी परियोजना के तहत राज्यों को तकनीकी सहायता प्रदान की जाती है। इसके अतिरिक्त Jharkhand और उड़ीसा में हाल ही में हाथियों की मौत की घटना पर मंत्रालय भी गंभीर है और एक उच्च स्तरीय समिति का गठन किया गया है। मुख्यमंत्री सुखाड़ राहत योजना में वेरिफिकेशन की रफ्तार धीमी। मुख्यमंत्री सुखाड़ राहत योजना में प्रशासनिक सुस्ती की वजह से गढ़वा जिले के किसानों को राशि मिलने में देरी हो सकती है। कृषि मंत्री बादल पत्रलेख की घोषणा के अनुसार हेमंत सोरेन सरकार के तीन साल पूरा होने पर 29 दिसंबर को किसानों के खाते में सूखा राहत की राशि भेजी जानी है, लेकिन धीमी रफ्तार को देखकर लगता है कि जिले के महज 10 प्रतिशत किसानों को भी इस योजना का लाभ नहीं मिल पाएगा। हालाँकि इस योजना को लेकर जिले के लोग काफ़ी उत्साहित हैं। बता दें 16 दिसंबर तक गढ़वा जिले के एक लाख सतहत्तर हज़ार एक सौ पंचानवे लोगों ने इस योजना का लाभ लेने के लिए आवेदन किया है, लेकिन प्रशासनिक सुस्त गति का अंदाजा इससे लगाया जा सकता है कि इनमें से अभी तक मात्र इकतीस सौ छिहत्तर किसानों के भूमि संबंधी दस्तावेज का सत्यापन हो सका है। ताजिकिस्तान में फंसे चौवालीस मजदूरों ने सरकार से लगाई घर वापसी की गुहार। Jharkhand के चौवालीस मजदूर अपनी कंपनी की मनमानी के कारण ताजिकिस्तान में फंसे हुए हैं। कंपनी की मनमानी की वजह से मजदूर दाने दाने को मोहताज हैं। ताजिकिस्तान में फंसे इन मजदूरों ने केंद्र और राज्य सरकार से इंटरनेट के माध्यम से मदद की गुहार लगाई है। Jharkhand के चौवालीस मजदूर ताजिकिस्तान में कलपतरू कंपनी की मनमानी की वजह से मुसीबत में फंसे हुए हैं। ये सभी Jharkhand के गिरिडीह, हजारीबाग और बोकारो जिले से रोजगार की तलाश में कजाकिस्तान आए थे। इंटरनेट मीडिया के माध्यम से इन मजदूरों ने ताजिकिस्तान से वतन वापसी की गुहार लगाई है। Jharkhand सरकार की उच्च शिक्षा सचिव हाई कोर्ट में हाजिर। Jharkhand हाई कोर्ट के न्यायाधीश सुजीत नारायण प्रसाद और रत्नागर भेगड़ा की अदालत में एसएस कॉलेज देवघर के शिक्षकों के बकाया वेतन भुगतान से संबंधित एकल पीठ के आदेश के खिलाफ दायर सिद्धू कान्हू मुर्मू यूनिवर्सिटी और राज्य सरकार की अपील याचिका पर सोमवार को सुनवाई हुई। बता दें, Jharkhand हाई कोर्ट के आदेश पर सुनवाई के दौरान Jharkhand सरकार के उच्च शिक्षा सचिव अदालत में सशरीर उपस्थित हुए। कोर्ट ने उन्हें जवाब दाखिल करने का आदेश दिया। अदालत ने पूछा है कि एकल पीठ के आदेश में क्या क्या त्रुटियां रही है। मामले की अगली सुनवाई की तिथि 22 दिसंबर निर्धारित की गई है। कांग्रेस नेताओं ने राजेश ठाकुर के खिलाफ खोला मोर्चा। कांग्रेस में एक बार फिर अंतर्कलह देखने को मिल रहा है। कांग्रेस के प्रदेश नेताओं ने अपने ही प्रदेश अध्यक्ष राजेश ठाकुर के खिलाफ आवाज बुलंद करना शुरू कर दिया है। प्रदेश अध्यक्ष राजेश ठाकुर को हटाने के लिए कांग्रेस के प्रदेश भर के नेताओं ने मोराबादी स्थित गेस्ट गेस्ट हाउस में बैठक की। बता दें, बैठक में कांग्रेस प्रदेश महासचिव आलोक दुबे ने कहा है कि वर्तमान में जो प्रदेश अध्यक्ष है वह किसी लायक नहीं, वह अपने निजी फायदे के लिए पार्टी में काम कर रहे हैं। इसलिए आज कांग्रेस के प्रदेश नेताओं के साथ अहम बैठक की गई। इसमें यह तय किया गया कि राजेश ठाकुर को प्रदेश अध्यक्ष के पद से हटाने के लिए आला कमान से बात की जाएगी। Jharkhand सरकार की वेबसाइट बंद होने की मांगी गई जांच रिपोर्ट। Jharkhand सरकार की ऑफिशियली वेबसाइट Jharkhand dot G O V dot in गत शनिवार से अचानक बैठ गई। साइट का सर्वर ठप हो जाने के कारण यह समस्या उत्पन्न हुई। जानकारी के अनुसार शनिवार को दिन से सर्वर में अचानक समस्या आ गई, जो सोमवार शाम चार बजे तक वेबसाइट ठीक से काम नहीं कर रही थी। इसके कारण सरकार को करोड़ों का नुकसान होने का अनुमान लगाया गया। सरकारी लेन देन सहित अन्य सभी जरूरी काम बुरी तरह से प्रभावित हुई। सरकारी ऑनलाइन पेमेंट Jharkhand नेट के द्वारा ही होता है। कई फाइलों का मूवमेंट इसके द्वारा होता है। रेवेन्यू जनरेशन का भी काम ठप पड़ गया था। सड़सठवीं सीनियर राष्ट्रीय कुश्ती प्रतियोगिता के लिए Jharkhand की टीम रवाना। इक्कीस से तेईस दिसंबर से विशाखापट्टनम में आयोजित सड़सठवीं पुरुष फ्री स्टाइल ग्रीको रोमन और महिला फ्री स्टाइल सीनियर राष्ट्रीय कुश्ती प्रतियोगिता के लिए Jharkhand की छत्तीस सदस्यीय कुश्ती टीम, जिसमें 20 पुरुष पहलवान, 10 महिला पहलवान और 6 टीम प्रशिक्षक शामिल हैं। प्रतियोगिता के लिए रवाना होने से पहले Jharkhand सरकार खेल विभाग के द्वारा खिलाड़ियों को ट्रैक सूट, जूता, कस्टम एवं रेसलिंग सूट देकर रवाना किया गया। मुख्यमंत्री Hemant सोरेन ने कहा, क्या दिल्ली, एमपी, यूपी में नहीं घटती ऐसी घटनाएं? साहेबगंज के रूबिका पहाड़न हत्याकांड को लेकर मुख्यमंत्री Hemant सोरेन ने सोमवार को विधानसभा के बाहर कहा कि लोकतंत्र में इस तरह की घटनाओं की कोई जगह नहीं है। हम लोग मिलकर इस तरह की घटना को पनपने नहीं देंगे। रूबिका पहाड़न हत्याकांड पर विधानसभा हंगामा को लेकर Hemant सोरेन ने कहा है कि साहेबगंज ही क्यों, क्या दिल्ली, मध्य प्रदेश में ऐसी घटनाएं नहीं घटी? क्या उत्तर प्रदेश में ऐसी घटनाएं सामने नहीं आती?
निश्चित रूप से समाज में विकृतियां फैल रही है। यह विकृतियां क्यों फैल रही है, इसका समाधान कैसे हो, यह चिंता और चर्चा का विषय है। इधर भाजपा विधायक दल के नेता बाबूलाल मरांडी ने कहा है कि संथाल परगना में सुनियोजित तरीके से बांग्लादेशी घुसपैठियों को Jharkhand में बसाया जा रहा है। गोवा और Jharkhand के बीच रणजी क्रिकेट मैच 20 दिसंबर से 20 दिसंबर से रणजी ट्रॉफी 2022-23 सीरीज का आगाज हो रहा है। दरअसल पिछले दो सालों से कोविड 19 के कारण यह टूर्नामेंट नहीं खेला गया। बीसीसीआई के मुताबिक रणजी ट्रॉफी 2022-23 सीरीज में कुल 135 मुकाबले खेले जाएंगे। वहीं इस टूर्नामेंट का फाइनल मैच 20 फरवरी 2023 को खेला जाएगा। बता दें, रणजी ट्रॉफी 2022-23 सीरीज में कुल 32 टीमें खेलेंगी। सभी टीमों को अलग अलग पाँच ग्रुपों में बांटा गया। सभी ग्रुप की टॉप दो टीमें अगले राउंड के लिए क्वालिफाई करेगी। बीएड काउंसलिंग के प्रथम चरण का परिणाम आज। राज्य के बीएड कॉलेज में नामांकन के लिए रांची विश्वविद्यालय की ओर से आयोजित प्रथम चरण की ऑनलाइन काउंसलिंग सोमवार को संपन्न हुई। आखिरी दिन तक विश्वविद्यालय को 9000 आवेदन प्राप्त हुए। काउंसलिंग का परिणाम मंगलवार शाम पाँच बजे बीएड काउंसलिंग की वेबसाइट पर जारी कर दिया जाएगा। बता दें, आवेदक अपने नाम के साथ ऑल आउट किए गए बीएड कॉलेज के सूची वेबसाइट पर देख सकेंगे। आवेदकों को इसके ईमेल पर भी यह सूचना उपलब्ध कराई जाएगी। आवेदक इस ईमेल को देखकर ही अपना नामांकन करा सकेंगे। सभी बीएड कॉलेजों को भी आवेदकों की चयन सूची उनकी ओर से उपलब्ध कराकर ईमेल पर उपलब्ध कराई जाएगी। Jharkhand की जमीन पर तेजी से बढ़ रहा बांग्लादेशी घुसपैठियों का कब्जा। Jharkhand में बड़ी संख्या में बांग्लादेशी घुसपैठियों के कब्जा जमा लेने का मामला सोमवार को लोकसभा में भी गूंजा। बता दें, भाजपा के सदस्य निशिकांत दुबे ने सोमवार को Jharkhand में बड़ी संख्या में बांग्लादेशी घुसपैठियों को कब्जा जमा लेने पर मामला उठाया। उन्होंने Jharkhand की एक आदिवासी युवती से जबरन शादी कर लेने और बाद में उसकी क्रूरता से हत्या करने की घटना की व्यापक जांच कराए जाने की मांग की। निशिकांत दुबे ने लोकसभा शून्यकाल में Jharkhand में बड़ी संख्या में बांग्लादेशी घुसपैठियों के मुद्दे को उठाते हुए कहा है कि Jharkhand खासकर उनके निर्वाचन क्षेत्र गोड्डा में बड़ी संख्या में बांग्लादेशी घुसपैठियों ने कब्जा जमा रखा है। 2018 बैच के 20 दरोगा ने वर्दी को किया दागदार। Jharkhand सरकार के द्वारा वर्ष 2018 में छब्बीस दरोगा की बहाली की गई थी। इस बैच के दरोगा अपने कार्यशैली को लेकर हमेशा चर्चा में रहते आए हैं। इनमें कई ऐसे दरोगा हैं जिनकी वजह से वर्दी पर दाग लगी है। इन दरोगा के ऊपर कोयला चोरी कराने से लेकर घूस लेने, चोरी करने और यौन शोषण का आरोप लगा है। इन दरोगा की वजह से Jharkhand पुलिस की बदनामी भी हो रही है। बता दें, रांची के हॉस्टल में रहकर पढ़ाई करने वाली छात्रा ने लालपुर थाना के दरोगा शशांक कुमार पर शादी का झांसा देकर दुष्कर्म करने का आरोप लगाया है।
अनुबंधित कर्मियों को सीधे नियमित नहीं कर सकते कैट। केंद्रीय प्रशासनिक न्यायाधिकरण कैट ने एक फैसले में कहा है कि अनुबंध पर कार्य कर्मियों को सीधे नियमित नहीं किया जा सकता, उन्हें इसके लिए अन्य आवेदकों के साथ प्रतियोगी परीक्षाओं में प्रतिस्पर्धा करनी होगी। इसी के साथ कैट ने राम मनोहर लोहिया अस्पताल में 10 वर्ष से अधिक समय से अनुबंध पर कार्यरत नर्सिंग कर्मियों की नियमित करने की मांग वाली याचिका को खारिज कर दी। कैट ने कहा है कि सुप्रीम कोर्ट के पूर्व के फैसले के साफ है कि अस्थायी कर्मियों की मांग पर नियमित भर्ती को रोका नहीं जा सकता। कैट ने कहा, संविदा कर्मियों को सेवा में उनकी नियुक्ति के आधार पर उम्र सीमा में छूट और अंकों का लाभ दिया जाना चाहिए। Jharkhand में डीजीपी नियुक्ति मामला में तेईस तक सुधारे। सुप्रीम कोर्ट ने Jharkhand में डीजीपी की नियुक्ति से संबंधित राज्य सरकार की ओर से भेजे गए प्रस्ताव पर यूपीएससी की ओर से उठाई गई आपत्तियों और क्वेरी का जवाब 23 दिसंबर तक देने का निर्देश दिया है। Jharkhand सरकार की ओर से क्वेरी का जवाब मिलने के बाद यूपीएससी को 9 जनवरी तक निर्णय लेने का निर्देश शीर्ष अदालत ने दिया है। सोमवार को राज्य में डीजीपी की नियुक्ति में हो रहे विलंब को लेकर दायर एक मामले की सुनवाई करते हुए चीफ जस्टिस डीवाई चंद्रचूड़ और जस्टिस पीएस नरसिम्हा की अदालत ने यह निर्देश दिया है। इक्कीस दिसंबर को विधानसभा घेरेगा छात्र यूनियन। हाई कोर्ट से नियोजन नीति रद्द होने के बाद बेरोजगार युवाओं ने मोराबादी स्थित बापू वाटिका में बैठक की। बैठक Jharkhand स्टेट स्टूडेंट यूनियन के बैनर तले हुई। इसमें निर्णय लिया गया कि इक्कीस दिसंबर को छात्र संगठन विधानसभा का घेराव करेंगे। साथ ही Ranchi बंद के आह्वान को उन्होंने वापस ले लिया। झारखंडी छात्रों के हित में एक स्पष्ट नियोजन नीति सरकार लागू करे। जेपीएससी और जेएसएससी में पाँच वर्ष की उम्र सीमा में छूट देते हुए समस्त रिक्त पदों पर जल्द से जल्द बहाली निकाली जाए। इस मौके पर छात्र नेता देवेंद्र नाथ महतो, योगेश चंदन, गुलाम और स्मृति विनय ने कहा है कि Jharkhand सरकार सुनियोजित तरीके से जानबूझकर रोजगार नहीं देने की मंशा से ऐसा नियोजन नीति बनाया था जो आगे चलकर रद्द हो जाए। दुर्व्यवहार के खिलाफ बीजेपी का अंचल कार्यालय घेराव। Ranchi के नामकुम अंचलाधिकारी विनोद कुमार प्रजापति द्वारा आरा पंचायत की पंचायत समिति सदस्य अनु तिवारी के साथ शनिवार को किए गए दुर्व्यवहार के विरोध में सोमवार को जनप्रतिनिधियों एवं भाजपा कार्यकर्ताओं ने अंचल कार्यालय का घेराव किया और नाराजगी जताई। विरोध को देखते हुए अंचलाधिकारी मौके पर पहुंचे और दोबारा ऐसी गलती नहीं करने का भरोसा दिया। बता दें, खिजरी मंडल अध्यक्ष अशोक मुंडा के नेतृत्व में पूर्व विधायक रामकुमार पाहन, ग्रामीण जिला अध्यक्ष मौजूद थे।
धर्मांतरण के खिलाफ घर वापसी का अभियान। विश्व हिंदू परिषद ने अवैध मतांतरण के खिलाफ लोगों को जागरूक करने के लिए और घर वापसी के लिए 11 दिनों का विशेष अभियान चलाने का निर्णय लिया है। इसके लिए 21 से 31 दिसंबर तक पूरे देश में धर्म रक्षा दिवस के कार्यक्रम आयोजित किए जाएंगे। इस दौरान घर वापसी के लिए विशेष अभियान चलाया जाएगा। देश में हजारों स्थानों पर घर वापसी के कार्यक्रम होंगे। वहीं 25 से 31 दिसंबर तक मंदिरों में बड़े सार्वजनिक कार्यक्रम आयोजित किए जाएंगे। बता दें, विहिप के अंतर्राष्ट्रीय महामंत्री मिलिंद परांडे ने कहा है कि इस दौरान हिंदू धर्म और संस्कृति के भाव के दृढ़ीकरण और अवैध मतांतरण के विरोध में जागरण के अनेक कार्यक्रम जैसे संगोष्ठियाँ, प्रभात फेरी, यज्ञ, हनुमान चालीसा पाठ, सुंदरकांड का आयोजन, सामूहिक भोज आदि के आयोजन किए जाएंगे। Jharkhand हाई कोर्ट के मुख्य न्यायाधीश को दी गई विदाई। Jharkhand हाई कोर्ट के मुख्य न्यायाधीश डॉक्टर रवि रंजन को हाई कोर्ट के न्यायाधीश, अधिवक्ताओं और न्यायिक कर्मचारियों की ओर से विदाई दी गई। मुख्य न्यायाधीश का सोमवार को अंतिम कार्य दिवस रहा, उसके बाद उन्हें विदाई दी गई। इस मौके पर Jharkhand हाई कोर्ट के वरिष्ठ न्यायाधीश अपरेश कुमार सिंह, अन्य न्यायाधीश, न्यायिक पदाधिकारी और अधिवक्ता उपस्थित थे। विदाई समारोह में उपस्थित लोगों के आग्रह पर मुख्य न्यायाधीश ने अपने अवधि काल के अनुभव उपस्थित जजों और अधिवक्ताओं के साथ साझा किया। धन्यवाद।